अंबाला में शनिवार को एक संदिग्द आतंकी को गिरफतार किया गया है कारवाही पंजाब और जम्मू कश्मीर पूलिस ने साथ मिल कर की है पता चला है कि मुहमद इसलाम नामक का यह संदिग्द सेब के एक ट्रक में सवार होकर जम्मू से दिल्ली जा रहा था सुरक्षा एजंसे की सूचना के बाद पंजाब पूलिस ने पीछा किया और हर्याना पूलिस को विश्वाश में लेकर अंबाला छावनी रेल्वेस टेशन के पास नाका लगा कर आखिर इसे पकड़ लिया संदीत आतंकी जैशे मोहमत का सदस्य बताया जा रहा है जम्मू पूलिस और सुरक्षा एजंसे की पूछताच के बाद ही स्थितिस पस्ठ होगी जानकारी मिली है कि जम्मू पूलिस को जैशे मोहमत के संदीत आतंकी की तलाश थी इसके बाद जम्मू पुलिस ने पंजाब पुलिस को भी अलर्ट कर दिया है लेकिन संदीद आतंकी जम्मू और पंजाब पुलिस की आखों में धूल जोंक कर हर्याना में प्रवेश कर गया था हात नाने पर अंबाला पुलिस को सूचना भेज दी गई थी इस पर आर्मी और सी आईए पुलिस ने चावनी वेल्वेस्टेशन के पास नाका बंदी कर दी और से पकड़ लिया आतंकी एक सेब के ट्रक में सवार होकर आया था और उसे दिल्ली जाना था हाला कि तलाशी के दोरान संदिग्द के पास से कोई हत्यार वगेरा ब्रामद नहीं हुआ है फिलार अंबाला चावानी पुलिस ने जम्मू पुलिस के सुपर्द कर लिया है इमतियान और 12 सितंबर को लखनपूर में पकड़े गए जैश के तीन आतंक्यों को हैंडलर आशी ही है वह सुरक्षा बलों से बचने के लिए बीते साल अक्तूबर महा के दोरान पाकिस्तान भाग गया था वह वही से जैश के लिए कश्मीर में हत्यारों का बंदोबस्त करने से लेकर उसके कैडर को वादी में सुरक्षित पहुंचाने का जिम्मा संभाव रहा है इस बीच इमतियास से पूस्ताच के बाद पंजाब और हर्याना पुलिस को इन्पुच मिला इसके बाद महुम्मद इसलाम को पकड़ लिया गया इमतियास की निशान देही पर अंबाला में कारेवाई की गई अंबाला के एस्प अभिशेक जोरवाल का कहना है कि जम्मू से उनके पास कॉल आई थी इसके बाद उन्होंने नाका बंदी कर दी थी संदिक सेवो के ट्रक में सवार होकर आ रहा था जिसे दिल्ली जाना था उसे गिरफतार करके जम्मू पुलिस को सोग दिया गया है जबीडी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेडिबल मैरिज पैलेस राजगराना और फानेस्ट बैंक्वेट हॉल जोती गार्डन के लिए बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवाद